प्याडे बच्चों, आज रुबोल विशय के अंतर्यप्त, सुरियाता, अर्थात, सुरिसे प्राप्त वुष्मा जिसको हम शौर विक्रन के नाम से जानते हूं उसके बारे में शामन ने जानकाई प्राप्त करेंगे, आज हम सभी जानते हैं कि उष्मा का प्रधान शौर शौरी है, शौरी से ही प्राप्त वुष्मा जिसको हम शौर विक्रन के नाम से जानते हूं, जिसको हम सौलार रेडियेशन के नाम से जानते हूं, ये शौर से ही प्राप्त होता है। यानि उष्मा का अजस्त, आत्मान का स्रोत सौरी ही है। चड़ें, आज हम इस सौर्याताप के बारे में और विष्तार से समझने की कोशिस करें। सौर्याताप, सौर्च सिप्राप्त तापमान, सौर्च सिप्राप उष्मा को हम सौर्याताप करते हैं। अंग्रीची में इसको इंसोलेशन के नाम से जाना जाता है। अंग्रीची में इसे इंसलोलेशन के नाम से जाना जाता। ये सौर्यविक्रन जो सुर्च से हमें करत्षवी को प्रापकह बोता है। अगर हम दौर करें तो हम लोगे बाद दो आध्मा हाँ ही अन्सीं करत्षवी को प्राप। बेटें ये भी समझने की आवसकता है कि सुरिक के केंडर में तिर्री उस्मा है तो सुरिक के केंडर में दो करोर डिग्री सेंटिग्रेट तापमान इंकी सता पर 6000 डिग्री सेंटिग्रेट तापमान पहे जाते हैं और सुरिक से जो उस्मा धर्थी को प्राप्त होता है तो ये भी बताना चाहता हूं कि पिर्थवी और सुरिक के बीच की दोड़ी लगठक 15 करोर केलो मीटर है और ये इतने अधिक दोड़ी मुने के बागजोद यहां पर सुर्ष से प्राप्त उस्मा का दो औरमा भाग ही धर्थी को प्राप्त होता है सुर्ष से जितनी उस्माएं प्राप्त होती है अगर हम उसको प्रतिशक में लिखें तो सौ का प्रतिशक मानें सौ में से केवल 51 प्रतिशक भाग ही धर्थी को प्राप्त होता है इस प्रतिशक को प्राप्त होता है प्रत्मी से शुड़ी का आकार बहुत बढ़ा है लगवग तेरा लार्फ गुना प्राप्त होता है शोड़ से ये प्राक्ति जो उश्मा है उसको धर्ती पर श्रमान में रूप से सभी भागों में प्राक्ते नहीं दोना है। हम यह भी जानते हैं कि वित्री के विश्मत रेखिये भाग पर शोड़िया दाख, शोड़िया विकरण, शोड़र, रेडियेशन आधिक प्राक्त होता है। और जो जो हम विश्मत रेखा से उत्तर या दक्षिन जाते हैं त्योंतों जो है प्रिद्वी के जुकाव, के कारण, यान कारणों से शुड़ से प्राक्त उश्मा में कमी होती जाते हैं। लेकिन जब शोड़िये जब प्रिद्वी उत्राइन रहते हैं, जब 21 जून जब करण देखा पर शोड़िये लंबत चमक्ते हैं, तो उत्राइन के साथ लगभाद 40 डिगरी उत्री अक्षांस तक शोड़िये का प्रगास बढ़ जाता है। चीक उसी करकार से दक्षनी गुलाड में जब मकर रेखा पर सुड़िये लंबत होते हैं यानि दक्षनाइन होते हैं, तो निशित रोप से जो करकर रेखा पर इस्तित है वहीं जो है, वह है। दक्षनी गुलाड में ये इस्तित देखने को दो, इस तरह से हम देखते हैं कि दिन और रात में दिन की अवध में जब सुरी उत्राइन होते हैं, तो उत्री गुलाड में निश्यत रूप से विष्वत रेखा से जोजो हम आगे की और बढ़ते हैं दिन की आवगत बर्ष जाती है और ठीक उसी प्रकार जब सोड़ी दचनाईं होते हैं तो निश्चित रूप से दचनी कोलाड में दिर की आवाद बढ़ती चलिए जाती है। इसको हम इस डाटा से भी समझ सकते हैं। जैसे विश्वत रेखा विश्वत रेखा पर विश्वत रेखा यानि जीरो डिगी अक्षांस। जीरो डिगी अक्षांस पे यह हम जानते हैं कि अक्षांस पे दिव की अवादी कितनी की होगी है। दिव की अवादी दिव की अवादी यह बारागंते को होगी है। बारागंते को ठीक उसी प्रकास से अगर हम देखें तो 17 दिग्री यह तब होता है। उत्राइन होते हैं। यह कौन से जब सूरी उत्राइन होते हैं उत्री गुलाड में। जिरो डिग्री अक्षांस पर तो बारागंते की रात होते हैं। लेकिन जब सूरी उत्राइन होता है, उत्राइन होने के बाद उत्री गुलाड में। जिरो डिग्री अक्षांस पर तो जिरो डिग्री अक्षांस पर तो जिरो डिग्री अक्षांस के बारागंते हैं। फिर उसी प्रकार से हम देखे हैं। तो 17 डिग्री उत्री अक्षांस पर यह दिग्र कितना होते हैं। कि तेरह गंति को हूँ कितना तेरह गंति को कि उसके बाद हो अगर 31 दिघ्री उत्री अक्षांस पर क्या होता है ताइश दिए उत्री एक्षांस पर जो है दिनकी अवर कितनी हो जाती है 15 गूट्री फिर आगे चाल करके हम देखे हैं 69 गूट्री पर कितना होता है थे उत्री अक्षान्स पर दिर्टी आउज कितनी होजाते है। फिर आगे चार्ट करते हम देखें । तिर्सथ विगणी उत्री अक्षान्स पर दिर्टी अउज कितना हो जाते है। देखें 20 गर्टेट, फिर नेक्स अगर हम देखें जो साजिए 60 डिगड़ी, साजिए 60 डिगड़ी उत्री अच्छांस पर जो है तिर्की अवर रहो जाते है, 24 गर्टेट, कितने 20 गर्टेट, फिर अगर हम आगे बाते हैं तो साजिए 60 डिगड़ी, 60 डिगड़ी एक 20 मिनट पर दिद की अवर कितने हो जाते हैं, फिर आगे चल करके हम देखनें, तो सत्तर डिगड़ी 11 मिनट पर इसी दिगड़ी अवर कितने हो जाते हैं, चार मातर, और 90 डिगड़ी, उत्री अच्छांस बड़ी रहे हैं, देखिए हमके की हो जाते हैं, स्वेर मातर, ये चाहें विश्वट रेगा, ये हैं उत्री मोला, जब सूरे जहां देखना है, जब शूरिये उत्राई होते हैं तो उत्री मोलाड में दिप की अवाद ही, अब देखने की बात है ये, ठीक जब सूरे रेक्ष्णाइन होते हैं, यानि हमकर रेखा कर गुजरते हैं, खिर दिन की अवर्णी जो है, शौर्विक्रत जो है, चानिस्ति गुरी तक अभी देखने की बिलता है, इस तरह से जो इस्तिति जो है, शौरे रेक्ष्णी गुलाड में बढ़ते जाते हैं, ठीक उसकी अपोजित जो है, देखे म में उत्री ध्रूग पर दिन की अवर्णी कितनी हो जाते है, शय मां का हो जाते है, ठीक, इसके अपोजित जो है दचली ध्रूग नपिःबनी दचली अच्छांस पर जो है 6 मेंशनी का रात. तो इस तरह से दिल की आवागी अक्षांसों के त्रिष्टी से बढ़ता चावा जाता है। प्रित्वी पर स्वार विक्रन का प्रभाव देखने कूँ तो इसको नोट कर लें। शौर विक्रन से ही शोडियाताव से जैब जगत हो या पादर जगत हो या खंते जगत जो भी हैं उनके जीवन के लिए आउसर्थ तात्मान प्राक्त होता है। अगर शौरविक्रन प्रात नहीं हुए तो यहां पर जो है किसी करकार की जिवन्त होने की अवस्था देखने को ही नहीं हुए दूसरी बात है तात्मान के जिननिता के कारण ही हवाय चाहती है हम यह भी जानते हैं क्योंकि जहां पर तात्मान अधीक होगा उहां पर क्या होगा तात्मान जहां अधीक होगा प्रिशर उहां पर क्या होगे नवाब क्या होगे और जहां पर तात्मान कम होगा उहां पर प्रिशर क्या होगा वहां अधीक होगे तो हवा जो है दार जाता है कि lower pressure lower pressure higher temperature with higher temperature उसी प्रकाल से lower temperature higher pressure lower temperature higher pressure और जहांपर दाव अधिक होगा वहां पर अदिक होगा होगा वाई काई काई होगा क्योंकि वाई का दाव जो है दर्व हवाई हल्की हो करके उपर उठ जाती है जानते निये दर्व हवाई हल्की हो करके उपर उठती है निशित रूप से उसका प्रेशन जो है क्या हो जाता है कम हो जाता है जबकि ठंदी हवाय जो है उधाई होते हैं वो इसका प्रिशन जो है वो अधिफ होता है ठीक है तो वह महां पर उच्छ वाइदाब का क्यल्ब बन जाए हवाय सदेग उच्छ वाइदाब से निम्द्वाइदाब की वो चन्दी है यह तो इससे पहले की के भी किलास में बताया गया था नेक्स हम देखते हैं कि यह सुर्याता जो हमें गड़्टी को प्राप्त होता है क्या यह सुर्याता प्राप्त होने की कितनी वीडिया है प्राप्त होता है विक्रण विद्वी एक है उसमगहान ग्रधि और एक है संचार्ण यह तीर वीडिया है जो उस उसमा का उसमा के संचार्ण अब सबसे पहली बात यह है जो है कि विक्रण किसी भी पड़ार्द के उसमा तरणों के शीए संचार्ण वारा गर्म होने की ब्रधिया को क्या किते हैं हम बते हैं थिक्रण वीडि व्क्रण विद्वी दूसरा क्या है दूसरा है संचालन के दिखा जाए तो मात्रव से वनिवाले उसमा का जो है संचालन कहलाता है क्या कहलाता है संचालन कहला और तीसरी वीडिया है संभान किसी भी पदार्थ दूसरे भाग में एक भाग से दूसरे भाग के और उसके कर्पन के साथ उसमार का जो संचालन होता है उसे आप क्याता है उसे हम संबहर के नाम से जाते हैं संबन के नाम से बादे नेक्स इसको तो बैं दिया होगाँ अब में जो है इसकी पीधिया लिखागा सबी पतार्थों की भाती वाइभी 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 इन वीधियों से से वाइभ वाइभी वाइभी पहला है पहला है इसको हुआ जो है इसको हुआ पहलते नि वी किरा निए पहला है जो है जो है बिगन भी इसी बदाद बदाद के उसमा उसमा तरणोगी सीधे संचार बन्यार मुमिकी अन्यार रूशा है रूशा संचाली रूशा संचाली आम्निशक्रेटा संचाली आम्निशक्रेटा संच्रेटा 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 रूशा सम्निशक्रेटा संच्रेटा हमेवात किसे कि अपल कर दो कि अपले हैं सामिसार अबगा आ किसमा कि अपले हैं काला प्राज़ नेक्स से संबहन किसी का दाग में कर दाग में एक भाग से दूसरे भाग की काला प्राग है तो ये Wijn किसा भाग में एक्ट अार प्राग से प्राग की हुण एप्सक आजए कर तो एफ्सक एफ्सक एफ एफ तो एफ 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 इबादान प्यांद एफ विए कि अप्सक कर दोत हुआ एफ कि कर सके कि एंग एंग सबी पतार्थों की बाद बाइन भी तीन बीटनों से सबी पतार्थों के बाद बाइन भी तीन बीटनों से दर्म होती है पहला है विक्रण बीटन, किसी भी पतार्थ के उश्मा तरंगों के सीधे संचार दवारा गर्मोने की प्रकड़िया को हम क्या करते हैं विक्रण बáticas कहते हैं आन्विक शक्रेता पदार्थ्यों के मात्यम में होने वाली उस्मा के संचालन का आए क्या करतिक्वार और आन्विक शक्रेता पदार्थ्यों के मात्यम से होने वाली उस्मा के संचालन का आए और तीसरा है आपके शंबह, इसी प्राइब ने एक भाग से दूसरे भाग की ओड उसके तक्विं के साथ उस्मा की संचार की क्रियाब शंबह कर लाता है, यह प्राया है तरर और कैसों में अधित देखो, तरर और कैसों में ही प्राया, इस तरह से जो है उस्मा पाई जो है गर्तर देखो, अजा के तक है, एके जो को में अगित्लियारे, तल्टे, भाग स्कुमिन ओनी ओरता है, जो ह держए से। भर्टी पर भर्टी पर शोरे के प्रकाश शौरे विक्रण के नुप में जोट रहा है उसका समय पेपना लगता है भर्टी पर शौरे शौरे विक्रण द्वारा रख उस्मा को धर्टी पर पमोचने में लगने वाली समय कितना लगता है समय आठ मीनेट और बाइस सेकेंड का समय लगता है अधर्टी पर शौरे विक्रण द्वारा प्रख उस्मा को धर्टी पर गोंचने में कितना समय लगता है आठ मीनेट बाइस इतना आज बिनेट बाइस सेकेंड कि सुड़ से प्रख उश्मा है जो पतार्ट जितना गार्ण होगा उससे तरख में उतने ही छोटी निए तो सुड़ से प्रख उश्मा लगतारंगों के रूप में प्रख्री पर पहुंचती है लगतारंगों के रूप में फिर्ट्री पर पहुंचती है जिसका पहले में ने बता दिया कि उसके वल एकावंद प्रख भाण की धर्थी को प्राफट होगा और धर्थी के द्वारे हुआ है बहामिक पिकरण की द्वारे को नह जो है वो सर्जित हो जाता है जो एकावंद जननत की कि इसको हम उस्मा बजट के नाम से से जानते हैं, जनका हम सांटे ह। उसमा उसे के जानते हैं कि उस्मा ञधी है , जो लगो ठरणों के फारती तो होता है और धर्थी के द्वार क्योंकि उससे बाइमंगर क्या होता है पारदर्शी और जब धर्थी गर्म होती है प्रज्मी गर्म होती है तो प्रज्मी से जो विकरण होता है जिसको आप पार्थी विकरण होता है तो जो मोटा मोटीवों के यह समझना है कि जो पदार्थ जितना गर्म होगा उससे जो तरंगे निकलेगी वो लगो तरंगों के लुट में निकलेगी और जो पदार्थ जितना खम गर्म होगा उससे जो तरंगे निकलेगी वह दिर्ग तरंगों में निकलेगी तो इस तरह से छो विश्ये प्रप में बुश्मा के वायूट पाढ़ अ कृताती है, बुश्ये कजनगों मेंदश्मा के उखेयत पाढ़ करशिय होता है, जीवन के लिए, सजीव जयगत के लिए, पादर जयगत के लिए संतुली जोय है दाप मान जुर्ण रापटे वह जाता है और अगे सबस्राइक है, पादर जगत सथी जगत सभी जीवन तरवस्त में को जोतना है अगर आगे चले आपको जो है इसके और विस्तार से समझाने किया और आपको जो है यहां गलिए अगे एसके और विस्तार से समझाने किया है